सीटी पिंग न्यूज्स के सारे दर्सकान राम राम और गोग्गा नॉम्मे की बहुत बहुत गनीश उपकमना आज का त्युआर है गोग्गा नॉमी का फिज़ गोग्गा नॉमी का इत्युज पर जोग इसके मतलब को लोग हैं और हर साल इस दिन जो लोग हैं यूपी थे हैं बियार थे हैं और यानत हैं सारे गुगामेडी पर क्यों जाया है करें तो यह जानन खातर आज मारी टीम पूंची है इंद्वान गाओं में आश्रम में बाबा जीता बुझांगे चालके ने कि आखिर यो गुगामेडी पर क् साल और इन भगतक करना कि इन पर इतनी श्रदधा क्यों है तो चाला हम इतरर पुछान स्वामी जी ते सेवालत गोष्रम में फिलालाम बेटे हैं स्वामी जी मरगले बेटे हैं तो इन्त बुझ जहां अवनमन के कुछ सवाल स्वामी जी राम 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 पहले दुनू बुझ ना जाओंगी यो जो बार बंडारा लाग रहे है इसके पीछे कारण के है किस खातर यो बंडारा बंडारा बाबाजी की किरपा से आमसे नहीं लगा रहे हैं और जितने सरवालों आ रहे हैं दूर दरहाल से बाबा के जा रहे हैं जो मैरी दाम में इसका कोई उदेशे निया है कि है कि मन की शेवा तन की शेवा करते हैं आने वाड़ा यात्री जो हैंने वहाँ से पड़े होकी पैसे कई आते मिचे तो उनको भोजन की विवस्ता पाने की विवस्ता डा काफी मेरे पास जो बैठें गाजियाबाद से हैं जिनका सायोग मेरे साथ जुड़ा हुआ है यह सिरफ सेवा का एक बावर सेवा का ही मक्षद हमारा अच्छा अमलब कई साला रही हो जो है आप करन लाग रहे हो जी यह दो जार से बिटा नुस उसले मैंने आसरम की नीम रख क्यों है तो जो गोगं इडी का कि किस्चा है कि लोगां इतनीा आस्ता क्यों है? बटा काफी वरससे गोगा जी का जो मैतव है गोगं पे गहारा की समय से बनी हुए इनके लिए यह दो मनत मांगते Score ″िं दिल से मनत पूरी होती है और उसी मनत से उसी आद्सा से बढ़ते जा रहे हैं नहीं घटनी जा रहें बढ़ते जा रहे हैं यह एक प्राकर्तिक जो जिसको बोलते दरहोवर है उससे का एक संदेश है यह कि हमारी संस्कृतिर हमारा यह देश जो है इन रिश्यमुनियों से लेकिन मारे जो कई सहरी दर्शक है जिन बेरा को नहीं कि गोगाजी की दोग क्यों मार्या करें और यह अस्तितुव में क्यों आए थे तो वो मैं अपना पूछना चाओंगी कि उस बारा माँ आप एक पर मारे दर्शकान जुरूर बताओं बेटा यहां के अमारे जो आसपास के हैं जिनोंने इनकी पूरी गाथा का पता नहीं है और जिसने गाथा का पता नहीं होता वो अंदकार में रहते हैं जिनको गाथा का पता लग जाता है शाक्षात इनने सभी ने पता है इनको शाक्षात इनके दर्शन होते हैं शाक्षा आपके सामने देखना कितनी भीड़ है यह तो है निवे कोई छोटी मोटी चीज आ है जो जू बड़ती जारी है हमारे आस-पास के कई वरी नहीं कहते हैं तो तो ते भी घर का जोगी जोगनारे बार का जोगी शेद तो बाहर देश पदर कहां कहां से लोग आ रहे हैं बावा जिनकी शर्दा बनती है उनके लिए प्रमात्म है बेटा वो कोई भी कुछ भी कहें उनसे कोई नहीं था अस्तित्व में कड़ाई थे ये मतलब इनकी दोगपोजा शुरू कड़ोई थी बेटा ये एक रहशे है बहुत पुराणा इनकी जो रहशे आप निकालोगे अब ये फिंडिन पर्ती आजका नहीं है तो कआफीには अज़का नहीं है तो कफी वर्सों पुराने वर्सों और वर्म से चलता रहे पूरी लिला है जिसने पूरी व्यक्रोई वेखान गरखी है उदोसमी ने पताबी हाँ पूरा जोर जोर से मनाई जाती है इनका जो है गोरखनाजियों ने वहां जो तपश्या की है बावा गोगा जी ने जो है न वहां तप किया हुआ है और तप के दोरान उन्होंने उस जनम भूमी को जो है पुरा पवित्र बढ़ा है लिला गोड़े के प्रता है कि यात्री जावें तो अंदोर लिले गोड़े लेक्या आया गरें और लिला गोड़े की पिछान भी मानी जाए गोगा की वो लिले गोड़े के पिछे के किसा है लीला गोड़ा बिटा इनकी एक स्वारी इनका जो कहते हैं भी हमारे साथ सस्तर होता है कोई किसी चीज का किसी के पास कोई चीज होती है असलिए जिसको वो पूरा मैतल देते हैं हम कई सस्तर रखते हैं हम कई वहान रखते हैं हमारे जो परसनल रखते भी हमारा ये एक वहान की चीज है ये चो लीला घोड़े से इनको मानते हैं लोग लीला घोड़ा भी एक पूज़नी चीज है अगर हम वास्तिकता इसके अंदर जाएंगे तो पता लेगा वो भी कोई छोटी मोटी चीज नहीं है गोगाजी के साथ में वो भी चल रहे हैं इसलिए उसको देते हैं व के पीछे मी आपने हैं दो गोड़ा और गोगाजी के साथ जो है पूरा मेरी के अंदर जितना भी अप लाओ गे साथ में तो कि चारश दो बाप पूजा है वहां साथ में गोगाजी के शाध की बीट पूजा मानी जाती है आप कितना भी जैरिला साथ क्यों कितना खतरणाक सांप भी क्यों ना हो अगर लड़ जाए किसी का तो बोलते बाबा जी के एक पर दो दो आपको पर जयर असर नहीं करेगा आम जैसे दादी गोरी को जाते हैं दादी गोरी को जो है ना सांप की एक बड़ी पूजा इसी तरह गोगा जी के साथ में शाप भी ए यह थे आश्रम के स्वामी सुग्दानंद महराज जी जिना ने अपनाती बताया कि अखिर गुगा मेड़ी की दोख जो है इतने लोग क्यों मा रहे हैं उसमें इतनी आस्ता लोगां की क्यों है इसके से ती मारे से एक सज्जन और बेटे हैं और इन तभी पूजांगे कि इ दिला हैं वो यह है कि यह कोई संतान नहीं थी उनके जो राजा थे तो वहां गुरु गुरु गुर्खनात की सेवा करने से उनको संतान पैदा हुई उनको जो है कहीं संतान नहीं थी वैसा बर्दान लगा हुआ था तो उन्होंने अपने यह सर्पों के राजा थे उनके प यह साथ में जो गूगर जिनको गूगर दिया उनसे पांच बीर पैदा हुए थे उन पीरों के नाम है जैसे अपने बाबा जाहर बीर और जो लीला नीला जो सब्द कहते हैं वो घोड़े का नाम लीला है वो नीला कलर नहीं था घोड़े का नाम है लीला इसी तरह से भज्ज और जो भजू कोतवाल थे उनके जो भूवे थे उनका जो जाड़ू पहुचा करने वाली थी भजू कोतवाल यानि रानी बाचन ने सबको गूगल दिया था तो पांच बीर पैदा हुए इस तरह से इनकी यह कहानी है यह तो थी बात गूगा मेडिकी गोरकनाथ की और उन किन उनके इसके प्रति इतनी आस्था क्यों दिया पिछली वार पिछली साल मैं शरदा मांगी थी वो मेरी पूरी करदी थी बावा मेरी पूरी पूरी करदी ने शारम डिली से बंदल्लिसफों से हो में यह कितने सालते हो जाओ लोग बावा गरेण दुकान दे बच्चे देडिया पर मारे सादी थे दुकान दे जो बच्चे तो पर वहा चार ने इस की तो ना विच्पन से उनके बावा आते थे पर उनके भाई लोग आते थे बच्पन से शाहिए करें हैं ठीक है कोई इच्छा भी पूरी हुई है हाजी मम्मी जिन की काफी इच्छा है पूरी हुई है और हम लोगों की भी सद्धा बाबा ने पूरी करिये पिछले दो बरस पहले मम्मी जी के मम्मी जी को पता लगा कि मेरे कैंसर है तो उन्होंने बाबा से लगन लगाई तो बाबा ने उनकी मुराज सुन ली और हमने गोगा मेडी दोखने के लिए बोला तो वो कैंसर जो सई हो गई थी अच्छा जी और अब तक ठीक है फिर जी हां दो बर्स हो गए उन्हें कोई पर सब्सक्राव नहीं है तो के है जो इतना बड़े ता बड़ा कैंसर जो सब ता बड़ा जान लेवा रोख माने जा है वह भी न्यूए एक जटका में ठीक हो जा है तो या तो बात ही हुरा आए डिस रदालुआ की जो अपने कुगा मेडिते ओड़े थकार क्या आई है अरे सब्सक्राइब तो सब्सक्राण लाग ऩहीं जा अरम चाहतर क्यों धूंत है दर में एया फ्री में फिर में घटर क्नोड़ा गजाओ नाम सब्सक्राइब हीarner सब्सक्राइब ऑफिसे लागते हैं और मेरे जो पैसा लगाते हैं और यह विचारे जो इतनी मजदूरी लेते हैं जो जाइज है जो अपना यहीं अपना घर्चपानी कर जाते हैं और अपना बाबा की सेवा की वज़े से क्यानामा यह 27 सा रोगी में आते जाते हुई तो बही यह थे उर्ड़ के जो खाणा बनानाणी है वो घुद भी यूपी तरह हैं और यूपी तरह खासकर कि सारे यूपी आड़े को नहीं लेकिन मोटे मोटे जो जादा दर्त है वो लोग यूपी के थे आड़े जो बंडारम आए थे उन्हाने बंडारे में लगाता और जिमान लाग रहे हैं और बताना लाग रहे कि करीब 20,000 लोगा तीरा नीवलक जिमा दिया और बंडारा आज भी पूरा दिनी बेला के चाल लेगा तो आगे भी शामी इसे डाल की कोई भी आतरा होगी उसकी सारे पहलों आपके शामी लेकर आओगा जिसने जानन खातर देखते रही है यह सिटी बिग नियूज नमस्कार शहर की हर खबर को सबसे पहले जानने के लिए लाइक और सबस्क् झाल